सूप्रफात प्यारे बच्चों आज हम पड़ेंगे पाठ नो हरा भरा हर्याना या नामें बच्चों पाठ का हरा भरा हर्याना प्रस्तूत पत्र में हमारे देश के एक छोटे से राज्य हर्याना की स्तती तदा प्राकर्टिक सुस्मा का आकर्शक वर्णर किया गया है देखो बच्चों ये पाठ है को क्या है एक पत्र है पत्र लिखा गया है अपने एक दोस्त को दूसरे मित्र को एक मित्र के द्वारा दूसरे मित्र को पत्र लिखा गया है इस पार्ट के अंतरगर और इस पार्ट में हर्याना जो एक छोड़ा सा राज्य है वहां की जो छटा है उसका वड़ना किया गया है परिक्षा भवक नई दिल्ली 11 अक्टूबर यह जो लिखरा ए न जिस मित्र ने अपने मित्र को पत्र लिखा एँ जिसके द्वार यह पत्र लिखा गया है उसका पता है प्रिये विनायर क्या नाम है मित्र का जिसको पत्र लिख रहा है विनायर प्रिये विनायर तुम्हें यह जानकर प्रसनता होगी की मुझे सिर्शा के केद्रिये विद्याले में प्रवेश मिल गया है पापा जी की इस्ताना अंत्रण इस्तारांद्रण मतलब ट्रांस्वर हो गया वहां से, जहां वो नोगरी करते थे, वहां से उनका तबादला हो गया है के समय सभी मेरे बारे में काफी चिंतित थे गुजराद से हर्याना अकर सब कुछ बदला सा लग रहा है पहले काहां रहेता तब वो गुजराद में रहेती थे और गुजराद से उसके पापा का जो इस्तारांद्रन हो गया तो फिर वो कहां रहने लगए हर्याना में जाख यहां की बोली भी बिन है बिन मतलब अलग, यहां की निवास्यों का रहसम παई बिन है जो लोग वहां पर रहते हैं, उनका खान पान भी अलग है, और बोली भी वहां की अलग है तुमने हर्याणा राजी के दिशे में जानकारी माही थी सो में तुम्हें यहें जानकारी देने के लिए पत्र लिक रहा ओं स्वतंद राज्य बनने से पूर्व हर्याना पंजाब राज्य का आंगे था किसका आंगे था पंजाब राज्य का जब स्वतंद राज्य नहीं बना था उसके पहले हर्याना पंजाब राज्य का आंगे था इसे स्वतंग राज्य बनाया गया हरियाना भारत का एटिहासिक राज्य है कैसा राज्य वच्चो हरियाना भारत का एटिहासिक राज्य इसमें भारत की प्राजीन सब्वेता के अउसेज पाए गए हैं यहाँ पर जो हमारी प्राजीन सब्वेताये उसके अवसेज कहाँ पर मिले हैं हरियाना में पाए गए हैं महाभारत का यूद इसी राजी के कुरुशेत्र में लड़ा गया था महाभारत का जो यूद हुआ था वो भी हरियाना के ही कुरुशेत्र में हुआ था यहां प्रसित स्वरस्वती नदी बेहन दी थी जिसके किनारे वेदों की रचना हुई थी कौन सी नदी निकलती है हर्याना में स्वरस्वती नदी और उसके किनारे पर किसकी रचना हुई थी वेदों की आज यह नदी लुपत हो चुकिये मतलब गायव हो चुकिए, दस्ट हो चुकिए हर्याना में हिसार की निकट एक तीला है हिसार जुए हर्याना के अंदर वहाँ पर एक तीला है जिसमें हड़क्पा सब्गेता के समय की बसकी चिप्यू लिए है हिसार को पहले राखी गड काह जाता था किस नाम से बुलाया जाता था बच्चों, हिसार को राखी गड़ के नाम से हरियाना के प्रसित नगरों का वर्णन प्राचीन पूराणी, M.A.T.A.C. ग्रंतों में मिलता है प्राचीन मतलब पूराणी, पूराणी मतलब जो गथाएं हैं अमारी पहले की पारंपरीक A.T.A.C. ग्रंत में मिलता है, हरियाना के कुछ नगरों के नाम अब बदर चुके हैं अब में नगर हैं, महीम, महित्ता, रोहतक, रोहित्त, हरियाना के जो नगर थे उनके नाम पहले तो क्या था? महीम था और बदल करके क्या हो गया? महित्ता एसे ही रोहतक नाम था और रोहतक का नाम बदल करके रोही तक हो गया गुडगाओं का नाम बदल के गुरुग्राम और केथल का कपिस्तल अग्रोहा का अग्रोग्दक्ट पानिपत का प्राणी प्रस्त और सोनिपत का सोन प्रस्त आधी हो गया है ये नाम बदले गए हैं हर्याना के अधितर लोग क्रशी कारे करते हैं क्रशी सेत्र में हर्याना ने बहुत प्रगती की है हर्याना जो राज्ये नहां के जो लोग है वो क्या काम करते हैं हाधितर गशी वतल खेति करते हैं यहां के खिसान फेप्याणिक डंस्य क्रशी खेति बारी करते हैं यहां घर-गर में टेक्टर तथा अन्य आधूनिक तक्निक पर आधरिक गषिय अंदर उपलब्द हैं उधियोग दंदों में भी हर्याना अन्य राज्यों के मुकाबले बहुत आगे निकल गया है गुडगाउं परिदावाद यमुना नगर और जगा धरी हर्याना के प्रसित ओध्योगिक नगर हैं हर्याना में अनेश प्रसित परिदावाद में देखने की जग है जहां पर बार से देश से लोग देखने आते हैं परिदवार में सूरजकुंद और बढ़कल जील पर्यटकों के आकर्शन के केंद्र है। कर्णाल के निकर्ट, चक्रवर्ती जील और पुरुशेत्र का ब्रह्म सरोवर भी विशेस आकर्शन के केंद्र है। सहवार जिसे खिलाडियों तथा कल्वना चाउना जैसी अंत्रिक्ष यात्री ने हर्याना की शान में चार चांद लगा दिये हैं। इन्होंने हर्याना की जो शान है दशा है उसमें चार चांद लगा दिये। इनकी मैनल से हर्याना का नाम आगे बड़ा है। यहां के लोग सीधे और सरल्जोबाँ के हैं। यहां अनेत बेठा को और कभी हुए हैं। सिर्शा केतल, हरिदाबाद और बुड़गाओं नगट साहिते और संस्कृति के प्रमुक्र केद्र है। हर्याना मसी, हर्याना राज्य की विशेशता प्रकट करते हुए कहते हैं देशा में देश हर्याना। अता देशों में देश कोंसा है हर्याना, जित दूद दही खाना। उस हर्याना के अंदर जितना भी दूद दही खाना हो उतना ही मिल सकता है क्योंकि वहाँ पर गाय और भैस आधी बहुंच अतेदिक मात्रा में मिलते हैं अर्धार देशों में हर्याना विशेश प्रदेशे जहां के निवासी दूद और दही खाते हैं आशा ये गुजरात में बेटे बेटे तुम्हें हर्याना की जलक मिल गई होगी अंकल आधी से मेरा प्रणाम कहना तुम्हारा मित्र पुलकित गर्ग किसने लिखाए ये पत्र पुलकित गर्ग ने लिखाए और किसको लिखाए प्रिये मित्र विनायक को और हरियाना की जो हरी बरी दशा है उसके बारे में इस पत्र में वर्णन किया गया है ठीक है बच्चों?